वहीं बीते कई दिनों से मध्य प्रदेश के देवेंद्रनगर के आसपास के क्षेत्र में अवैध प्लाटिंग का धंधा अपने चरम पर है। भू माफिया सरकारी जमीनों पर अतिक्रमण करने में लगे हुए हैं। ऐसा ही एक मामला देवेंद्रनगर के पास सलेहा रोड पर स्थित झीरियन मंदिर के पास पड़ी जमीन का है, जिसमें सरकारी नाले पर ही भू माफियाओं ने मुरुम की रोड और पुलिया डालकर अतिक्रमण कर लिया गया। मौके पर पहुंचे पटवारी दल ने प्रस्तुत पंचनामा और प्रतिवेदन में अतिक्रमण का साफ उल्लेख किया गया है, जिसके आधार पर तहसीलदार देवेंद्रनगर ने अतिक्रमणकारियों के खिलाफ नोटिस जारी किया है। वहीं शासकीय जमीन के कुछ हिस्से पर भी मकान निर्माण कर रही कलावती चौधरी पर भी अतिक्रमण का प्रकरण दर्ज कर नोटिस जारी किया गया है। आपको बता दें कि भू माफियाओं ने शिकायत आवेदन सहित कई हथकंडे अपनाए हैं, लेकिन तहसीलदार ज्योति सिंह राजपूत की नियम संगत कार्यशैली के आगे भू माफियाओं के सारे दांव पेंच फिसड्डी साबित हो रहे हैं। फिलहाल प्रशासन की इस कार्रवाई से भू माफिया सकते हैं और जिले के आला अधिकारी भी अग्रिम कार्रवाई के लिए मूड में दिखाई दे रहे हैं।
कि किसी शासकीय जमीन पर भूमाफिया द्वारा अतिक्रमण किया गया है और अपनी जमीन में मिलाकर नाले की जमीन को भी अपनी जमीन में मिलाकर कुछ प्लाटिंग करने का प्रयास किया जा रहा है। तो इस संबंध में मेरे द्वारा संबंधित तहसीलदार देवेंद्रनगर को निर्देश दिए गए थे। तहसीलदार देवेंद्रनगर ने मौके की जांच पटवारी के माध्यम से कराई है और प्राइमा फेसी ये जानकारी लगी है कि नाला के पास की जमीन में कतिपय व्यक्तियों ने अतिक्रमण किए हैं। उनकी रिपोर्ट अभी मेरे पास आना शेष है, संभवतः शाम तक आएगी। तो यदि ऐसी कोई स्थिति पाई जाती है तो शासकीय जमीन में अतिक्रमण करने वाले व्यक्तियों के खिलाफ अतिक्रमण हटाने की बेदखली की कार्यवाही तो की ही जाएगी, किंतु।
पूर्व में इस प्रकार का यहाँ पावर हाउस के पास किया था। जमीन इनने रजिस्ट्री को किसी जगह ही करवाई थी, पोजीशन शासकीय आराजी में दिया था, उसमें इन लोगों के खिलाफ कार्रवाई हुई। पुनः उसी टाइप का इनका घटना, जहाँ ये शासकीय जमीन देखते वहीं ये जमीन खरीद करके तो कॉलोनी डेवलप करते हैं। जैन है, जैन और ये नफीस और एक वो विश्वकर्मा है, भागवत विश्वकर्मा, यही लोग हैं। ये कई लोगों को पार्टनर कर लेते हैं और।